नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे एक वायरल खबर के बारे में जो कोरोना काल के दौरान बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। इसमें कहा जा रहा है कि मांस, मछली और अंडा खाने से फैलता है कोरोना। अब आइए जानते हैं उसकी क्या है सच्चाई। देश में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए केंद्र सरकार के साथ ही राज्य सरकार ने लोगों के लिए गाइडलाइन जारी कर दिया है। लोगों को मास्क पहनने से लेकर घर से बाहर निकलने पर आपसी दूरी बनाकर रहने की बात कही गई है। बढ़ते संक्रमण को देखते हुए बिहार समेत कई राज्यों में लॉकडाउन का ऐलान किया गया है। ऐसे में सोशल मीडिया पर कई भ्रामक खबरें लोगों के बीच भय का माहौल बना रही है। ऐसे में कई ऐसी जानकारियां हैं जो सोशल मीडिया पर तेज़ी से प्रसारित हो रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि मुर्गा, मटन, मछली व अंडा खाने से कोरोना संक्रमण का खतरा होता है, जिसके बाद लोगों की थाली से अब मांस मछली गायब होने लगा है। अब बिहार सरकार ने यह जानकारी शेयर की कि ये जानकारी भ्रम फैला रही है। मांस, मछली और अंडा के सेवन से कोरोना के होने के मामलों में अभी तक कोई बात सामने नहीं आई है। इसको लेकर बिहार सरकार के आधिकारिक ट्विटर हैंडल आईपीआरडी बिहार से यह अहम जानकारी जो है साझा की गई है, जिसमें बताया गया है कि मटन, चिकन, अंडा और मछली खाने से कोरोना वायरस का संक्रमण नहीं होता है। मुर्गी, मांस, मछली व अंडा खाने से कोरोना संक्रमण का अब तक का कोई मामला सामने नहीं आया है। वहीं यह भी सलाह दी गई है कि कोई भी मांस खाने से पहले उसे अच्छी तरह से पका ले। वहीं सोशल मीडिया पर चलने वाली भ्रामक खबरों से दूर रहने की भी सलाह दी गई है। आपको बता दें कि कोरोना काल में बिहार में मछली कारोबार में आधे से कम हो गया है। इसकी वजह से मछली कारोबारियों के रोजी रोटी पर भी असर पड़ना शुरू हो गया है। सरकार ने लॉकडाउन के दौरान अंडा, मांस, मछली के वाहनों के आवागमन पर भी छूट की बात कही है। इधर हैचरी में उत्पादित चूजों और अंडों का राज्य के अंदर यानी कि प्रदेश के अंदर ही जो है दूसरे दूसरे राज्यों में लाने ले जाने की भी बात कही गई है। पिछले साल यानी कि साल 2020 में जब पहली बार कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन की घोषणा की गई थी तो उस समय भी सबसे ज़्यादा इसी तरह की खबरें जो है वायरल हो रही थी, जिसमें यह बताया जा रहा था कि मांस मछली खाने से कोरोना फैलता है। उस समय भी पीआईबी ने काफ़ी तफ्तीश के बाद अपने ट्विटर अकाउंट से बताया था कि इसकी क्या सच्चाई है, जिसमें उसने साफ तौर पर लिखा था कि मटन, चिकन, अंडा और मछली खाने से कोरोना वायरस नहीं फैलता है। पीआईबी की ओर से अपील की गई थी कि प्लीज़ लोग डरे नहीं और ना ही अफवाहों पर ध्यान दें। पीआईबी ने यह स्पष्ट किया कि मच्छरों के काटने से भी कोरोना वायरस नहीं फैलता है और ना ही आइसक्रीम के खाने से कोरोना वायरस फैलता है। खांसी, जुकाम या फिर बुखार हो तो तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। कोरोना वायरस के संक्रमण से बचने के लिए हाथ को करीब 20 सेकंड तक धोएं। हाथों से बैक्टीरिया साफ करने के लिए सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। इसके साथ ही अल्कोहल आधारित हैंड रब का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। भीड़ भाड़ वाले इलाकों में जाने से बचिए। जिन लोगों को खांसी या जुकाम हो उनके संपर्क में ना आएँ। अपने नाक, मुंह और आंखों को बार बार टच ना करें। अगर आपको खांसी, जुकाम या बुखार हो तो तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। खांसते और छींकते समय नाक, मुंह पर टिश्यू और पेपर का इस्तेमाल जरूर करें। तो इस तरह की खबरें जो है सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है। पिछले साल भी इस तरह की खबरें जो है बहुत तेज़ी से सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी, जिसमें मांस, मुर्गा, मटन, अंडे खाने तक के लोगों की बात कही गई थी, जिसमें ये खाने से जो है कोरोना वायरस फैलता है। लेकिन इस तरह की बातों को जो है बिहार सरकार ने भी इस बार झुठलाया है। पिछली बार पीआईबी ने भी इस बात को साफ तौर से कहा था कि इस तरह की कोई बात नहीं है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।